कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी YouTube channel doctor Chandreshwave. तो आज का जो वीडियो है अपना Midweek अपडेट वीडियो है। आज है बुधवार है, 17 जनवरी 2024 का आज का जो दिन है। और मुझे लगा कहीं ना कहीं कि आज जो है मुझे आना चाहिए और आपके साथ में कहीं ना कहीं थोड़ा सा कनेक्ट होना चाहिए। jeera के ऊपर बात कर लेंगे। लास्ट वीडियो में हमने jeera के बारे में जो बातचीत की थी उसके रिगार्डिंग भी बात कर लेंगे और निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर जो गिरावट आई है उसको भी देख लेंगे। और साथ ही साथ में लास्ट वीडियो में जो था अपना वीकली सीरीज का संडे को जो वीडियो था उसके अंदर हम लोगों ने जो है कहीं ना कहीं हमारा बातचीत रह गया था, वो था क्रूड गोल्ड और उन सारी चीज़ों के बारे में, तो उसको भी हम जो है इस वीडियो के अंदर कवर अप कर लेंगे दोस्तों। ठीक है, तो वीडियो की शुरुआत करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, सीधा हम जीरे से शुरुआत करते हैं। और कई सारे दोस्त थे वो काफ़ी खुश थे उस वीडियो से। पहला मेरा वीडियो था जिसके अंदर मैंने जीरे के बारे में हिंदी में ट्राई किया आपको इस वीडियो सीरीज में, वीकली वीडियो सीरीज में। तो यहाँ पर जो है दोस्तों हम जीरे में मैंने जैसा कि हमारा बात हुआ था, बात चला था कि jeera कहीं ना कहीं ये जो जोन है यहाँ से बाउंस लेने का स्टार्ट करेगा। अभी डेवलपिंग मोड में है, जो कुछ भी काम हो रहा है वक्त थोड़ा गुजरेगा, वक्त थोड़ा बीतेगा, उसके हिसाब से हमें काम होता हुआ नजर आएगा। और अभी मैं छोटी टाइम फ्रेम में अगर डेली टाइम फ्रेम में जाकर बात करूं आपसे तो आप देख सकते हैं कि दो दिन सोमवार, मंगलवार और आज जो बुधवार का दिन है वो तीन दिनों के अंदर तकरीबन jeera जो है वो अच्छे से थोड़ा सा सुधार उसके अंदर आया है। यहाँ पर उसने डेली टाइम फ्रेम में एंगल्फ किया है इस कैंडल को, इस कैंडल को एंगल्फ किया है और उसके बाद में पॉजिटिव क्लोजिंग भी दिया है दो दिन का। तो हो सकता है ये मोमेंटम जो है 30,300 तक के लिए अभी जो है इस वीक में ऊपर की तरफ जाता हुआ हमें नजर आए दोस्तों। ठीक है, तो जीरे के अंदर दोस्तों यहाँ पर अगर मैं और डिटेल में बात करूं तो ये जो है काम चालू हुआ यहां से अपने वीडियो के बाद में तकरीबन 9 से 10% का इंप्रूवमेंट जीरे में हमें आता हुआ नजर आया है। ये तीन दिनों के अंदर मैं अगर बात करूं तो, तो तीन दिनों में 10% का मूवमेंट I hope कि ये आगे भी कंटिन्यू होगा और आगे भी चलेगा छोटे टाइम फ्रेम में। और अगर हम जाए तो यहाँ पर हमें दिखाई दे रहा है कि कहीं ना कहीं जो है उसने जीरे ने जो है यहाँ बॉटम बनाया पच्चीस आठ सौ के आसपास, वहां पर उसने डबल बॉटम फॉर्म किया छोटे टाइम फ्रेम में और अभी जो है इसका मोमेंटम ऊपर की तरफ जो है कंटिन्यू है। और अभी भी ये दोस्तों जो है वन आवर टाइम फ्रेम को अगर हम मिनिमम देखें तो वन आवर टाइम फ्रेम अपना बत्तीस तैंतीस हजार के आसपास कहीं ना कहीं बैठ रहा है जीरे में। तो वहां पर अगर इतना ऊपर भी ये ना जाए और थोड़ा धीरे धीरे भी चले तो कहीं ना कहीं तीस के आसपास तो हमें जाता हुआ नजर आएगा। ठीक है, उसके बाद में हम देखेंगे, तब तक जो है अपना वीकली सीरीज वाला वीडियो जीरे के ऊपर प्रॉपर आ चुका होगा, वहां पर हम बात कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों जो है और अगर मैं अपडेट आपको देना चाहूँ तो जैसा हमारा बात हुआ था सोमवार को, आपने अगर वीडियो को सही से देखा हो तो मेरा मैंने आपको बोला था कि ये जो काम है यहाँ पर जो राइज है ये करेक्टिव राइज है बैंक निफ्टी के अंदर, और ये करेक्टिव राइज है वो खत्म होकर हो सकता है ये सोमवार और मंगलवार दो दिनों के लिए ऊपर चला जाए, बट कहीं ना कहीं ये कोशिश करेगा कि वापस से जो है नीचे की साइड में दो दिनों के बाद आना ये चालू कर देगा। और 46,000 मैंने बोला था आपको ये वाला जो जोन है, ये वाला जो नीचे का लेवल है, एक मिनट में आपको दिखा दूं, यहाँ पर ये वाले जोन को ये वापस जो है रिटेस्ट करने आएगा और आज के दिन में इसने इसी तरह से काम किया है और ये रिटेस्ट किया है। अभी दोस्तों क्या हो सकता है वो हम बात कर लेते हैं डिटेल में बैंक निफ्टी के बारे में, ठीक है। तो बैंक निफ्टी में दोस्तों अभी यहाँ में भी पॉसिबल है कि ये जो सारी लाइनें हैं, ये जो सारी एवरेजेस है, वो एवरेजेस कहीं ना कहीं नीचे आएगी और यहाँ थोड़ा सा उठा पटक रहेगा। एक बाउंस जो था उसका देखने को मिलेगा, वो रहेगा हमें बैंक निफ्टी में यहाँ तक का, ठीक है। 500-600 पॉइंट का रिकवरी करने की कोशिश करेगा बट वो सक्सेसफुल नहीं होगा और यहाँ टाइम पास ऐसा करता हुआ नजर आएगा। तो प्राइस वाइज करेक्शन हो चुका है, अभी थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग मार्केट हो सकता है इस जोन के अंदर। एचडीएफसी का जिस तरह से रिजल्ट आया वो भी इसके लिए कहीं ना कहीं जवाबदार है, कारणभूत है। बट दोस्तों हमें ये ध्यान रखना है कि अपनी वेव प्रिंसिपल के हिसाब से, क्योंकि ये बी वेव है डेवलपिंग मोड में, तो बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं कि ये ये पॉइंट को ऊपर ब्रेक नहीं करेगा। ये मैंने आपको आपको जो पुराने वीडियो में बात किया था बैंक निफ्टी में, और अभी जो है नीचे की साइड में ये चल रहा है। अभी के हिसाब से 1400-1500 आसपास बैंक निफ्टी डाउन है। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बैंकिंग सेक्टर में कुछ ऐसे स्टॉक अगर आपको अच्छे मिले, मैं रेफर करूंगा आपको। मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो बंधन बैंक हो सकता है। यहां पर इसने ये वाले पॉइंट के नीचे आज के दिन में जो है एक लो क्रिएट किया है, तो इसका मतलब है यहां पर इसने सी वेव जो है डेवलप किया है और सी वेव डेवलप करने में इसने जो है यहां पर वक्त भी लिया है, बंधन बैंक ने यहां पर वक्त भी लिया है। तो हो सकता है ये वाले वक्त इतने वक्त से पहले ये ऊपर ये पॉइंट को ब्रेक करे, वो संभावनाएं बहुत अच्छी प्रतीत होती है और उसके बाद में ये ऊपर की साइड में जो है चलता हुआ नजर आए और zero to be trend line जो है ब्रेक करता हुआ हमें ये नजर आ सकता है दोस्तों, ठीक है। तो बंधन बैंक लंबे अवधि के लिए आप इसमें इन्वेस्ट करके जा सकते हैं। मैं आपको डिस्क्लेमर दे दूं कि मैंने अपने जो है कई सारी क्लाइंट को बंधन बैंक को जो है ऑलरेडी रेफर करके रखा है, पहले भी उनको बाय करने की जो इसमें सलाह दी है और मेरा खुद के पोर्टफोलियो में भी जो है ये होल्ड है, ठीक है। निफ्टी में देख लेते हैं, हम निफ्टी की बात कर लेते हैं। बैंक और अगर आज सुबह की बात करें, जैसे ही ओपन हुआ वहां से ही एक रिकवरी चालू हुई और वो रिकवरी जो थी कहीं ना कहीं यहाँ पर हमें जो है इक्कीस हजार आठ सौ तिरालीस के आसपास लाई और वहां से उसने जो है करेक्शन स्टार्ट किया। तो अभी भी दोस्तों जो ये ए वेव कंप्लीट हुआ है, बी कंप्लीट होगा और सी बनाने के लिए नीचे आएगा। अदरवाइज ये साइडवेज रहेगा या किस तरह से काम करेगा वो हम आने वाले वक्त में देख सकते हैं, आने वाले वक्त में इस ये चीज को जो है हम देख पाएंगे, ठीक है। तो अभी दोस्तों आ, कहने का मतलब यह है मेरा कि जो निफ्टी जो है उसमें एक राइज अगर आता है, एक बाउंस आता है, तो उसको हम करेक्टिव राइज एज अ गिनेंगे और यहाँ पर जो है एक बार नीचे ये फोर्थ वेव के नीचे यहाँ पर कहीं पर आने की संभावना अभी भी है इक्कीस छह सौ के आसपास, ठीक है, इक्कीस छह सौ के आसपास as per neo wave Elliott wave theory ये जो है नीचे की साइड में आ सकता है दोस्तों, ठीक है। तो ये ऐसा काम होने वाला है और ये काम जो है बिफोर बजट ये खत्म होगा और बजट से पहले खत्म होने के बाद मे भी जो है, क्योंकि इसका ट्रेंड जो है पॉजिटिव है तो ये अपने पॉजिटिव ट्रेंड को कंटिन्यू करेगा आफ्टर बजट के, ठीक है। ये का बात हुआ अपना निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों के बारे में। अब दोस्तों जो है हम स्टॉक स्पेसिफिक मैंने बंधन बैंक के बारे में बात कर लिया और उसके अलावा ज्यादा हम बात स्टॉक स्पेसिफिक नहीं करेंगे। गोल्ड के बारे में बात कर लेते हैं एक बार के लिए। गोल्ड क्योंकि यहाँ पर ये जो राइज था मैंने आपको बोला था कि ये करेक्टिव राइज है और इस राइज पे आपको बेच के निकलना है और अभी ये नीचे जो है वापस से इस जोन को रिटेस्ट करेगा, ठीक है। इकसठ हजार के आसपास यहाँ से आठ सौ नौ सौ रुपए की और मंदी होती हुई हमें गोल्ड के अंदर दिखाई देगी आने वाले वक्त के अंदर दोस्तों। उसके अलावा हमें क्रूड के बारे में बात करना था, गिरीश जी की, गिरीश जी का कमेंट था कि क्रूड के बारे में सर आप डिस्कस कीजिएगा। तो क्रूड देखिए यहाँ पर वीकली टाइम फ्रेम में मैं आपको बताऊं ये 200 की मूविंग एवरेज के आसपास है और अभी जो है गवर्नमेंट पेट्रोल और डीजल के दाम दस रुपए तक की जो है कम कर सकती है, ऐसा कहीं ना कहीं न्यूज़ में आया है। और ये खाली मैं ये न्यूज़ में था इसलिए मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, बट मुझे लग रहा है क्रूड यहां से बूम हो जाएगा, ये जोन से क्रूड जो है नीचे नहीं जाएगा। और ये स्टॉप लॉस है, अगर आपने क्रूड में खरीद के कुछ रखा है, आप काम करते हैं तो इसको आप स्टॉप लॉस मान के चलेगा। ये जोन को मैक्सिमम अगर आप नीचे अगर एक्सटेंड कर सकते हैं तो ये वाले जोन को स्टॉप लॉस मानकर ही इसमें लॉन्ग पोजीशन जो है आप बनाइएगा और टारगेट जो है यहाँ पर ये वाला और उसके बाद में ऊपर की साइड में ये वाला भी जा सकता है, ऐसा हमें जो है थियरी के हिसाब से नजर आ रहा है। और क्योंकि यहाँ पर पैटर्न कंफर्म नहीं किया है, पैटर्न कंफर्म नहीं किया है इसने, थर्ड वेव को ब्रेक नहीं किया है, तो अभी एक टाइम के लिए क्रूड, दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, एक टाइम के लिए क्रूड जो है यहां से एक बार इस जोन में आ सकता है।
यहाँ पर जो बॉटम उसने लगाया था ये जोन में पाँच हजार तीन सौ के आसपास, उसको एक बार अगर नीचे काट ले तो ये ओवरऑल फोर्थ वेव जो है वो डेवलपिंग मोड में कैलकुलेट होगी और यहाँ पर ये डेवलपिंग मोड में यहाँ पर ये फोर्थ वेव यहाँ तक ये मानी जाएगी, ये पूरी की पूरी फोर्थ वेव हो जाएगी और फिर यहाँ से फ्रेश नया जो है फिफ्थ वेव डेवलप होने के लिए ऊपर की साइड में चलेगा दोस्तों। ठीक है, तो क्रूड के बारे में बात हो गई अपना। उसके अलावा हमें जो है आ, आ, क्योंकि गिरीश जी ने बोला था, प्रेफर किया था क्रूड के बारे में, IT stock जो है कुछ दिनों में ठंडा हुआ है, तो दोस्तों IT में आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, IT आने वाले वक्त में अभी अच्छा खासा चलने वाला है और 25 से 50 परसेंट तक की तेजी मुझे IT में आने वाले 2024 के साल में दिख रही है। भले ही वो विप्रो हो, टेक महिंद्रा हो, टीसीएस हो, ठीक है, कोई भी इन्फोसिस हो, कोई भी स्टॉक हो, सारे के सारे अंदर 30 परसेंट से लेकर 50 परसेंट तक की मूवमेंट ऊपर की साइड में देंगे और वो मुझे आने वाले वक्त में दिखाई देगी आते हुए दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने ये आ, मेरा डिटेल वीडियो था, मैंने सारी चीज़ों के बारे में बात किया, मैंने जीरे के बारे में आपसे डिस्कस किया, उसके साथ ही साथ में मैंने जो है आ, कहीं ना कहीं मैंने निफ्टी, बैंक निफ्टी स्टॉक्स के बारे में भी थोड़ा बहुत गोल्ड के बारे में भी बात कर लिया। ऑन मोबाइल का टाइम ख़त्म होने को आया है। मैं अगर बता दूं आपको कि ऑन मोबाइल जिस तरह से जिस पैटर्न में यहाँ पर करेक्शन कर रहा था, अभी वक्त आ चुका है कि ये तीन से चार महीने के अंदर, बहुत ज़्यादा वक्त मैं बोल रहा हूँ, बट उसके अंदर ये यहाँ पर ये पॉइंट को एक सौ अस्सी रुपये के पॉइंट को ऊपर की साइड में ब्रेक कर सकता है दोस्तों ऑन मोबाइल। ठीक है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा इसके अंदर, आप इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं और आने वाले वक्त में क्योंकि बड़ी टाइम फ्रेम इसकी घूम रही है तो अच्छा खासा प्रॉफिट आपको कमा कर दे सकता है ऑन मोबाइल दोस्तों। ठीक है, तो यहीं पर मैं वीडियो को खत्म करता हूँ। Thank you for watching video. जय हिंद, जय Bharat। Thank you for watching video दोस्तों।